पुलिस किस तरह लोका नाल याती कर दिया उजडा जिता जाता उता ररना सादे नाल बसीम मलिक है इने ना जड़ जाती हुई है और जिता जाता उता ररना पुलिस दी जाती दा 12 दिसंबर 2016 विच चंडिगड सेक्टर नत्ती जड़ी लोहा मार्किट है उस विच एक बलतकार दी जड़ी कटना है और अंजाम दिती गई आटो चालक एक बंदे ने आते उस दे साथी ने दो बंदे सी गे जिनना ने इस वार्दात नों अंजाम दिता जिस्तो बाद लगबक 17 मिन ने जेल चे रहके आये इसी दुरान जेड़े असली मुझरिम सी गे उन्हाने इक होर रेब दी जड़ी बार्दा था उन्हों अंजाम दिता जिस करके वो पकड़ेगे जिदो पकड़ेगे ता पुलस वालेया नों अपनी गल्ती दा एसास होया प अन्हाने मुझरिमा ने ही अंजाम कोशिश कर दे है पुलीस अचानक उन्हान किला चाकटे लैगे ड़कर वार्दा था खैब heavier मलिक साब क्यों सोनू मतला की पुलिस ने इक फोदाम क्यों सोनू शामिल किता की कोई पुरानी रंजिस सी गी या सोड़ा कोई अपरादी का रिकॉर्ड रहा मलिक साब मैं शुरू से बात करता हूँ 12 तरीक की वारदात है पुलिस ने आपको किस दिन संपर्क किया कहां से उठाया कहां से रेस्ट डाली और कब उन्होंने उठाया आप वारदात वाले टाइम आप कहां थे सर मैं 12 दिसंबर को तो चंडीगड के अंदर ही था लेकिन मेरे को यह नहीं पता था कि चंडीगड के अंदर 12 दिसंबर को ऐसी कोई वारदात हुई है मेरे को यह नहीं पता था 13 दिसंबर को मैं अपनी लोडिंग गाड़ी चलाता था वो मैं लेके हिसार के पास हांसी गाउं है शेहर है वहा हो पर में गया हुँ था मेरा 4-5 दिन का टूर ता मेरे को कि मैं 13 दिसंबर को गया था 14 दिसंबर को वहा पर पिलिसवाले मेरे को लेने के लिए आए 1 15 बज़े रात को पुलिसवालों की पोल आती जो तो हमारे दिल में तो यह है कि आएंगे जो पुछेंगे हम बता देंगे हमने तो कुछ करा ही नहीं है तो पुलिस वाले आये उन्होंने आप से पूष्टाच की पूछता अच नहीं बस उन्होंने यह कहा के चलो मैं उनको बोला कि कहां लेके जा रहे हो आपको क्या पूछना आप यह पूछ लो मेरी गाड़ी भी है मेरा काम भी अभी दो दिन मेरे को यहां और लगने है तो पुलिस वाले कहने लगे के नहीं नहीं तू चल सर फिर मेरी वार्दात में आटो अंजाम दिया हूए यह वार्दात जो ही वो थ्री विल्लर के अंदर हुई आटो में अंजाम दिया गया और जबकि आपके पास आटो नहीं था आपके पास चाटा ऐस थी जो दो लोडिंग अन्लोडिंग गाड़ी है हाँ जी सर मेरे पास दोनों ने आपके उपर मतल की बलतकार का जो पर्चा है वो डाल दिया है तो आपको ठाके वहां से लेकर आए हाँ चंडिगड पुलिस लेकर आए है चंडिगड पुलिस के कौन क्राइम ब्रांच वाले लेकर है तो सब अच्छा उसके बाद कहा रखा क् क्राइम प्रांच में लेका है फिर आया वहां पर रखोंगे लगे के बाइव बता क्या कर तु ने इसे बारदात का भी नहीं नीए तो मैं उन्हों से पूछ रहा है स्छाने क्या चाहते हो ने कुशए नाने क्या चाहतो यू ह miejsce है तो उन्नों ने परिक आएं रहे लां, तोखोम, उत्वीनि फिए भीट Chair तूडव कंस तो तूड़ वारतय, तूड़ अपशी वार्वशाय मंजाए है। मैं दूआती दिफिए तूड़तर मेरे पॉइंगर है। मैं उत्वारल स्श्काइदेश्चुन्हें मेरे। महले में पडोस में पता कर लो कि भी मैं क्या चलाता हूं और क्या करता हूं मेरा को क्रिमिनल रिकोर्ड नी था नॉर्मल सी जिंदगी थी बस यह कर रहा था खारा था 12 तरीक को वार्दा थो ही 13 तरीक को आपको उठाया तो पुलिस ने 13 को आपकी रेस्ट जाल दी जा चोदह बस ऐसे करके फिर मेरे से साइन कराए कि इंतर को झूड़े हैं और तो या साइन करें बस सर्व मेरे से साइन सेओ । जो आपकी तीन को आपको वैद हिराशत में रखा आपको टॉचर किस तरह का टॉचर किया गया मतलब की जनली आपको थपड़ वेरा मारे गए या किस तरह का आपको टोचर किया गया सर टोचर मेरको बहुत जादा करा गया मरब थर्ट डिग्री उसकरी गई है आज मेरी स्रीरी जो समस्या वो भी ठीक नहीं सर काम करने में भी दिख्कत है कभी हाथ में दर दो जाता है कभी पेर में दर दो जाता है आज काम करते हैं मेरे को दिख्कत है एक बीडीर अपको पानी में डूबाया गया मेरे करेंट भी मारा गया और यह आप मेरे हाथ देखो गे यह देखो आप जिसकी वजह सा सर मेरे को बहुत दिक्कत है एक तीन तीन उन्होंने आपका अवैद हिरासत में रखा उचके बाद रहेश डाली पिर क्या कोई पुलीस रिमांड भी लिया था कर दो दिन का मेरा सर कोड़ से उन्हों ना फिर दो दिन का मेरा में लिए किस में जो मिल मुखें है टो बस ऐसे ही इनक 1,000 इनको लिए घ्राइम ब्रांच, मोबाइल का है चक्कू का है सर मेरे पास कुछ स्थानी तो मैं कहां से दिता नहीं जब कोई बरामदी भी नहीं हुई और आपको उन्होंने रेस्ट भी डाल दी वो जो रेप विक्टिम थी क्या उसने आपको इंटिफाइग किया उसने कहा भी हाँ जी आप ही थे क्योंकि तो दार होगा ना सर मेरे सामने लड़की लड़की को नहीं लाया गया मरगो 39 में ले जाया गया मरगो सेप में करा गया वहाँ पर नाई को बलाया गया मेरी कटिंग कराई सेविंग पर में लगवाई पलिस वालोंने और मेरे को सेव में करा तो फिर पहले उसको दिखाया मतलब इसके बाल बहा है इसके बाल भी बड़ेय। ये वैसा नहीं है फिर नाइब लाया यह फुलिस वालों तो फिर में सब्सक्निक उप्सक्निक में मुच्त प्रोट सेफालों लड़ में अधी पहार्ंची 1 बाल दे पा के में अभ़ित्यकं पर्सनल रंजिस थी किसी की पुलिस करमचारी की या पुलिस अफसर की आपके साथ पर्सनल रंज2021 कि लड़की तो आपको जानती नहीं थी आप लड़की को नहीं जांते फिर क्यों आपको मतल assess में इrica आज तक में सवार का जवाब ने मिला सर का में इस में जो चेल में डालाग्या अग्याग्याव जो तो रियल है वो सब के सामने पूरी दुनिया के सामने है सर आप वाले केस में तो पुलिस ने चलान भी पेश कर दिया था मतल की जो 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 अदालत की परसीडिंग होती है वो भी लास्ट चरन में थी फिर एकदम से यह कैसे हुआ असली मुझ्लिम कैसे पकड़ेगे है सर यह है उन्हों ने 29 में यहां पर त्रेपन में एक वारदा ग्यांगरेप करी दी और सर उसके थुरून को अरेष्ट के गया फिर उस केस में मेरे केस में भी फिर उनको इरपान जो था उसको उनको बुलाया गया उनका डियन ने भी उस लड़की से मैच कर गया जिस यह लुबर बन्टिफाइ कर दो उन्हों लड़कों को लड़की ने कोड़ के अंदर और उनका डिने सेंपल भी उस लड़की से मैच है लड़की ने उनको एडिवाइब कर आज है उसके बाद फिर पुलिस ने क्या क्लोज अपनी गलती मानी तब आपको अदालत ने छोड़ तोही बंदे थे दून आप से कोई मुजरिम नी था तोटल कितने दिन जेल मेरे रहा हूं पूरे 17 मिने आप जेल में रहें इस दुरान क्या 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 नुक्सान हुआ है यह तो आपने फिजिकली बता दिया भी फिजिकली आप अब अन्फिट हैं और इसके लाबा क्या कोई माली मतल की माली भी नुक्सान लाजमी हुआ हुआ है कितना माली नुक्सान हुआ गर की हा सब बरबाद हो गया है सब्सक्राइब बेचनी पड़ी वह भी बेचनी पड़ गीजादी के लिए जोड़ा था सब वह भी चला गया तो आपने क्या चंडीगड पुलिस चंडीगड परशाशन के खिलाफ कोई केस भी दार किया कोई कमपर्शेशन की डिमांड किया और जो कसूर वार रहा है उनको सया मिले कुछ ऐसा भी आपने किया हुआ है सर बस मैंने कोट से का सर के भाई मुझे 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 अपने आपने हाई कोट में केस दार किया हुआ है सब्सक्राइब के इस बसीम मलिक जो है एक जिता जाता उदारेना मतल की पुलिस टॉचर का या पुलिस की जातियों का किस परकार पुलिस एक बेकसूर को अपनी पीठ थप थपाने के लिए जा अपना क्राइम चार्ट आप उसको साफ सुथरा रखने के लिए किस परकार एक बेकसूर नूँ सलाखां दे पिछे पुंचादन दिया उस दा जिद्धा जाता हो दारन ए बसीम मलिक हैं बसीम मलिक मतल की जखो शुरू तो लेके एंड तक वो किते भी किसी भी तरह इन्वाल्मेंट उन्ना दी किते भी लगदी नहीं सीगी उन्ना को लॉट प्रटों नहीं सीगा उस दुरान बारदात कटना स्थालते सीगे नी उसते बाव्यूत एन्वावियूत लड़की ने भी जड़ी लड़की नाल ए रेब दी कटना हुई उन्हें भी पहचान तो मना कर देता लेकिन उस दे बाव्यूत बसीम मलिक नों उन्हाने टंग देत उन्हाने तिन दिन अपनी अवैद हिरासच भी रख्या उन्हों लगा ता टॉचर किता उस तो बाद जिदों नहीं टुटे तां भी उस दी तारी डालके उस तो बाद चलान भी पुलिस ने पेश कार देता कोर्च प्रसीडिंग भी शुरू होगी गवावी पुक्त गे त केस लास्ट मुमेट से सिगा उस तेम असली अपरादी पकड़ेगे तां जाके इस दा चुटकारा होया जदी असली अपरादी ना चुट पकड़े जांदे तां बसीम मलिक नू जडी सजा सीगी और पकी सीगी इस केस विच ए तुसी ए मतल की चंडिगड पुलिस दी जड जड़ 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 अधर उदा उदा अधर ने मैं दिनेश कोल गेमें परवीन पांडे देनाल देनिक स्वेरा टेवी ली चंडिगड पो Hello friends my name is Pranay and I am a student and only 20 years old Bodyfab Medical Weight Loss Clinic I was weighing around 106 kgs after joining Bodyfab I have seen a drastic change to slash down my weight to 85 kgs to lead a very healthy and active lifestyle right decision and join Bodyfab Medical Weight Loss Clinic